तिरुपति मंदिर में लड्डुओं में जानवर की चमड़ी और मछली के तेल के इस्तेमाल की रिपोर्ट आने के बाद अब देश भर में इसे लेकर लोगों की भावनाएं आहत है। वहीं दूसरी ओर इसे लेकर आंध्र प्रदेश की सरकार भी हमलावर है। साफ तौर पर आंध्र प्रदेश की सरकार का कहना है कि ये पहले सरकारों के वक्त में ही शुरू हो चुका था। वहीं आंध्र प्रदेश के उप मुख्यमंत्री पवन कल्याण ने पूरे देश के लिए एक सनातन धर्म रक्षण बोर्ड बनाने की मांग की है। इस सिलसिले में हमारे संवाददाता सौम्या ने कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता Pawan Khera के साथ खास बातचीत की।
तिरुपति के लड्डू में मिलावट को लेकर के लगातार अब देश में लोगों के भावनाएं आहत हो रही है। साफ तौर पर लोगों का कहना है कि इस तरीके से कैसे मिलावट हो सकती है। हालांकि इस चीज को लेकर के बातचीत के लिए इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता Pawan Khera हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सर, जिस तरह से लड्डू में मिलावट पाई गई है और तिरुपति का प्रसाद जो कि हर जगह लोग मंगवाते हैं, किस तरह से देखते हैं इस मामले?
बहुत व्यथित हैं हम, जैसे करोड़ों लोग व्यथित होंगे, मैं ये मानता हूं। और आप सोशल मीडिया पे भी देखें तो व्यथा और रोष दिख रहा है। हम सरकार से आग्रह करते हैं कि तुरंत इस पर एक्शन भी लें। सिर्फ आपने एक लैब टेस्ट रिपोर्ट सार्वजनिक कर दी, उससे काम नहीं चलेगा। आप फास्ट ट्रैक पे इसमें जांच कीजिए और जल्द से जल्द दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दीजिए। शायद तब जाकर हमारा मन में कुछ शांति रहे, क्योंकि हम लोग वाकई व्यथित हैं। करोड़ों लोगों की आस्था का सवाल है। हम हर महीने वहां से, मैं खुद वहां का लड्डू, वहां का प्रसादम मंगवाता हूं, ग्रहण करता हूं, अपने रिश्तेदारों को भी भेजते हैं बाहर विदेशों में। तो ये बर्दाश्त नहीं होगा।
सर, इसके साथ ही सरकार का कहना है कि इससे पहले वाली जो सरकार थी उसी के समय से ये सारी चीजें चली आ रही।
फिर तो भारतीय जनता पार्टी को भी जवाब देना चाहिए, क्योंकि इससे पहले वाली जगन रेड्डी की सरकार की उनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में चौबीसों घंटे खड़ी रहती थी और भारतीय जनता पार्टी उनके समर्थन में चौबीसों घंटे खड़ी रहती थी। तो ये जवाब, अब जवाबदेही भारतीय जनता पार्टी की भी आ, आ गई।
सर, सनातन धर्म रक्षण बोर्ड की मांग कर रहे हैं उप मुख्यमंत्री
कहाँ के?
आंध्र प्रदेश।
हाँ, वो तो वहाँ का स्टेट है, अगर उनको चाहिए तो वो वो लोग, मैं उसमें क्यों, उसमें मैं क्यों बीच में बोलूं?
तो क्या आपको लगता है कि इस तरह का एक बनाना चाहिए?
उनकी सरकार है, उनका राज्य है, वो चाहते हैं, उसमें मैं क्यों टिप्पणी दूं?
सर, जिस तरीके से वहाँ पे फिश ऑयल की बात की जा रही है, और क्या लगता है आपको कि इससे देश में लोगों के अंदर किस तरह का एक, क्योंकि धार्मिक भावनाओं से लोग बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं। इससे पहले भी हमने देखा किस तरीके से छोटी-छोटी जब भी कोई भी पर्व होता है तो उसमें छोटे बहुत झगड़े के कारण किस तरह से देश भर में जो है वो माहौल ख़राब होता है। और कई सालों से हम देख रहे हैं कि इस तरह के माहौल ख़राब होते आ रहे हैं, बड़े-बड़े त्योहारों में, छोटे बहुत त्योहारों में। किस तरह से आप देख रहे हैं कि धार्मिक भावनाएं लोगों की कैसे आहत?
ऐसा मैं आपको कह रहा हूं, हम जैसे शांतिप्रिय लोग भी आज क्रोधित हैं, तो हम समझ सकते हैं कि करोड़ों भक्तों का क्या स्थिति होगी आज उनके मन की, ये हम समझ सकते हैं और सरकार को भी ये समझना चाहिए और इस पर तुरंत कार्रवाई करनी आवश्यक है।
आ, सर, अंतिम सवाल ये लेना चाहूँगी कि अभी आ, खड़गे जी के का जो लेटर था उस पर नड्डा जी का जो रिप्लाई आया है, साफ तौर पर उसके कांग्रेस उससे प्रियंका गांधी जी का कहना है कि ये सही तरीके से नहीं था, प्रधानमंत्री को स्वयं रिप्लाई देना
जब खड़गे साहब, जो कि इस देश की राजनीति में शायद अब सबसे वरिष्ठ नेता हैं, किसी भी पार्टी में इनसे वरिष्ठ नेता अब कोई नहीं है, सक्रिय हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी हैं राज्यसभा में, खड़गे साहब की चिट्ठी प्रधानमंत्री उनका भी जवाब नहीं देते, तो या तो प्रधानमंत्री बहुत अहंकारी हो गए हैं और ज़्यादा पहले भी थे अब और हो गए हैं, या वो इतने दलित विरोधी हैं कि खड़गे साहब की चिट्ठी तक का जवाब देना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा और एक गंभीर मुद्दे पर उन्होंने चिट्ठी लिखी। ये अपमानजनक बात है, पूरे देश के लिए अपमानजनक बात है कि देश का प्रधानमंत्री इतना जातिवादी हो गया।
चाहिए। सर, राहुल गांधी हम आरक्षण हटा देंगे, उनके इस बयान पर एस सी एस टी जो नहीं, ये बीजेपी का कहना है कि आ, उनका ये कहना है और एस सी एस टी जो उनका वर्ग है वो आज इसे लेकर प्रदर्शन।
कहाँ कहा उन्होंने, जरा बताइए। नहीं, कहाँ कहा? जो राहुल गांधी ने कहा, जो राहुल गांधी जी ने कहा उससे ठीक वैसा का वैसा मोहन भागवत जी ने भी कहा था। और आज ही सुबह जो प्रपौत्र हैं भीमराव बाबा साहब अंबेडकर जी के, डॉक्टर राज रतन अंबेडकर, उन्होंने आज खुलासा किया कि भारतीय जनता पार्टी उन पर दबाव डाल रही है कि इसको मुद्दा बनाइए। उन्होंने कहा मैं मुद्दा नहीं बनाऊंगा, क्योंकि अंबेडकर साहब स्वयं और अंबेडकरवादी जितने भी हैं आज, वो सब इस बात से बिल्कुल एग्री करते हैं राहुल जी की कि जब तक जातिवाद है तब तक आरक्षण है, जातिवाद खत्म नहीं है अब इस देश में, तो कैसे आरक्षण खत्म होगा? यही तो राहुल जी ने कहा। इसमें भी आपत्ति है बीजेपी को। क्या वो संविधान के इतने खिलाफ हैं? क्योंकि संविधान भी यही कहता है, बाबा साहब अंबेडकर भी यही कहते थे और आज तमाम अंबेडकरवादी भी यही कहते हैं। भाजपा अंबेडकर जी के खिलाफ है, ये आज साबित हो गया।
तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया सर। तो ये थे हमारे साथ राष्ट्रीय प्रवक्ता Pawan Khera ji, camera journalist Radhe के साथ मैं सौम्या।